हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम आज से सैंपल क्वेश्चन पेपर की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम सैंपल क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। तो आज हमारे पास यहाँ पर देखिए डीओई की तरफ से जो इशू किया गया सैंपल पेपर है वो है, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो डीओई की तरफ से इशू किया गया ये सैंपल पेपर है, सेम इसी पैटर्न पे आपका CBSE का सैंपल पेपर भी है, ठीक है। तो इसीलिए इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूंगा कि जो हमारा ये सैंपल पेपर है ये हमारा 40 मार्क्स का है, यानी कि 40 नंबर का आपका एग्जाम होगा term 2 का, ठीक है। और टाइम ड्यूरेशन देखिए 2 घंटे का आपका पेपर होगा। तो इसके अलावा यहाँ पर आप कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस जो है वो पढ़ सकते हैं। वैसे मैं इस क्वेश्चन पेपर का जो है यानी कि सैंपल पेपर का रिव्यू वाली वीडियो मैं बना दिया हूँ, उसको अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके और देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 1 को करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा सेक्शन ए है इसमें फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये दिया गया है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है हमारा कि घनाभ के आकार का एक टैंक है जिसकी लंबाई 20 मीटर है। यदि इसमें से 18 घन मीटर पानी निकाल दिया जाए तो पानी का स्तर 15 सेंटीमीटर नीचे चला जाता है। टैंक की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो ये हमारा क्वेश्चन 2 नंबर का है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम। सबसे पहले हमसे कहा गया है कि एक टैंक है जो कि एक घनाभ के आकार का है। तो यहाँ पर हम एक यहाँ पर एक घनाभ के आकार का टैंक बना लेते हैं सबसे पहले। तो ये हमने यहाँ पर इस तरह से बना लिया। अब देखिए जो इसकी लंबाई है वो हमें कितनी दी हुई है, 20 मीटर। तो लंबाई ये हो जाएगी जो कि 20 मीटर है। और हमसे कहा गया है कि इसमें से 18 घन मीटर पानी निकाल दिया जाता है, यानी कि 18 घन मीटर यानी कि मीटर क्यूब जो है पानी निकाल दिया जाता है। तो पानी का स्तर 15 सेंटीमीटर नीचे चला जाता है। हमें टैंक की चौड़ाई ज्ञात करनी है। टैंक की चौड़ाई यानी कि ये होती है टैंक की चौड़ाई, तो हमें ये ज्ञात करना है। तो देखिए ये हम कैसे करेंगे, इसके लिए हमें जो लंबाई है यानी कि लेंथ ये दिया गया है 20 मीटर, और जो हमें ये 18 मीटर क्यूब दिया गया है यानी कि 18 घन मीटर पानी निकाल दिया जाता है, ये देखिए, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आयतन हो जाएगा इस टैंक का, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर लिख लेते हैं कि हमारा आयतन कितना है, 18 मीटर क्यूब। इसके अलावा हमसे कहा गया है कि पानी का स्तर जो है अगर 18 घन मीटर पानी निकाल दिया जाए तो पानी का स्तर 15 सेंटीमीटर नीचे चला जाता है। यानी मान लीजिए पानी यहाँ तक पूरा भरा हुआ था, अगर 18 घन मीटर पानी निकाल दिया जाए तो पानी का स्तर नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसकी क्या हो जाएगी, हाइट हो जाएगी। तो ये हमारा 15 सेंटीमीटर क्या है, हाइट है, ठीक है, यानी कि ऊंचाई। तो इसको भी लिख लेते हैं। तो ये हमारा 15 सेंटीमीटर है, लेकिन देखिए लेंथ और आयतन दोनों हमें मीटर में दिया है, लेकिन हाइट तो सेंटीमीटर में है, तो इसको भी मीटर में चेंज करेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे कि इस 15 में 100 का भाग करेंगे, क्योंकि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है। तो अब ये दोनों हमारे कटेंगे 5 के पहाड़े से, तो ये हमारा 5 के पहाड़े से 3 बार में और ये 20 बार में, तो 3/20 मीटर आ गया, ठीक है। अब हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा गया है चौड़ाई यानी कि ब्रेथ। तो ये हम कैसे बताएंगे, इसके लिए जैसा कि हमें पता है कि हमें आयतन दिया हुआ है 18 मीटर क्यूब। तो देखिए आयतन है यानी कि इस टैंक का आयतन, तो ये टैंक हमारा किस आकार का है, ये घनाभ के आकार का है, तो इसीलिए इसकी जगह पर हम घनाभ के आयतन का सूत्र लिख सकते हैं। तो क्या होता है सूत्र, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई बराबर में ये 18। अब लंबाई यानी कि लेंथ हमें पता है 20, तो इसकी जगह पे 20 लिखेंगे गुना ब्रेथ ये हमें नहीं पता, ये निकालना है, और हाइट, हाइट हमें पता है 3/20, तो इसकी जगह पे लिखेंगे बराबर में 18। अब सॉल्व करते हैं इसको। तो देखिए सबसे पहले ये 20 से 20 कट जाएगा, तो b बराबर ये 18 और गुणा में 3 है, इधर आके भाग में हो जाएगा, दोनों कटेंगे, तीन एकम तीन, तीन छः अट्ठारह, तो b का मान हमारा 6 आ गया। और ये सारा क्योंकि मीटर में है तो इसीलिए यहाँ पर जो हमारा चौड़ाई है वो भी मीटर में आएगा। तो 6 मीटर जो है वो इस टैंक की चौड़ाई है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा आंसर है। यहाँ पर लिख देते हैं हम, हमसे पूछा है टैंक की चौड़ाई, तो इसीलिए यहाँ पर फाइनल आंसर लिख देंगे टैंक की चौड़ाई कितनी है, 6 मीटर। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हम सेकंड क्वेश्चन करते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले देखिए सेकंड क्वेश्चन से पहले इसी फर्स्ट क्वेश्चन में हमें चॉइस दिया गया है, यानी कि अथवा में भी एक क्वेश्चन ये देखिए दिया गया है, तो इसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं। वैसे हमें दोनों नहीं करना होता है एग्जाम में, या तो आप जो भी हमने किया वो कीजिए या फिर ये कीजिए, ठीक है। लेकिन मैं आपको दोनों सॉल्व करके दिखा देता हूँ। तो देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया है कि एक सॉरी एक गोले का आयतन ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल 616 वर्ग सेंटीमीटर है। तो चलिए ये भी करते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। कैसे करेंगे हम, ध्यान दीजिए। हमसे पूछा है एक गोले का आयतन और हमें इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल 616 वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है।
तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि गोले के आयतन का क्या सूत्र होता है। तो ये होता है हमारा चार बटे तीन पाई आर क्यूब. अब हमें आयतन निकालना है तो ये सूत्र लगाना पड़ेगा, लेकिन इसमें हमें त्रिज्या यानी कि रेडियस की जरूरत पड़ेगी, तो रेडियस तो हमें दिया ही नहीं है, तो सबसे पहले हमें रेडियस निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो वो निकालने के लिए क्या करेंगे हम, हमें पृष्ठीय क्षेत्रफल 616 वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो इसी का यूज करके हम रेडियस निकालेंगे यानी कि त्रिज्या। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिख लेते हैं कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, और हाँ यहाँ पर हमसे सिर्फ पृष्ठीय क्षेत्रफल कहा गया है, तो जब भी हमें क्वेश्चन में सिर्फ पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया जाए तो इसको हमें कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल मानना होता है। ठीक है, तो इसीलिए गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो ये 616 वर्ग सेंटीमीटर यानी सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है, तो इसकी जगह पर हम इसका सूत्र लिख सकते हैं। क्या होता है गोले के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र? ये होता है फोर पाई आर स्क्वायर बराबर में 616। अब हमें ये आर का मान निकालना है, तो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें मान रख देते हैं सबका। चार गुणा में पाई का मान बाईस बटे सात गुना में आर, आर का मान हमें नहीं पता तो इसको एज इट इज लिखेंगे बराबर 616। अब हमें आर का मान निकालना है तो इसको एज इट इज लिखेंगे बराबर इन दोनों को इधर लेके जाएंगे, तो सबसे पहले सात यहाँ पर भाग में है, इधर जाके हो जाएगा गुणा में, और चार और बाईस दोनों गुणा में है, इधर आके भाग में हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये दोनों हमारे 22 के पहाड़े से कट रहे हैं, ये 22 एक कम 22, ये 22 के पहाड़े से कितनी बार में कटेगा, देखिए भाग करके देख लेते हैं। यहाँ पर हम 22 से 616 को, तो 22 दूना 44 हो जाएगा, 11 में से 4 7, ये एक, यहाँ पे बचा 6, तो ये हो गया 176। तो 22 के पहाड़े में 176 आठ बार में आता है, बाईस अट्ठे एक सौ छिहत्तर, तो ये 28 बार में हमारा कट जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया। अब देखिए ये दोनों भी कट रहे हैं चार के पहाड़े से, चार एकम चार, ये चार सत्ते अट्ठाईस, तो आर स्क्वायर बराबर हमारा बच रहा है सात गुना में ये सात, तो आर का मान कितना हो जाएगा, ये स्क्वायर जब इधर जाएगा तो स्क्वायर रूट बन जाएगा और ये सात और सात इसके अंदर आ जाएगा। तो यहाँ से आर बराबर हमारा, देखिए वर्गमूल में सात का जोड़ा बन रहा है तो इसको हम वर्गमूल से बाहर एक बार लिख लेते हैं, तो आर का मान सात सेंटीमीटर आ गया। सेंटीमीटर क्यों? क्योंकि ये भी हमारा सेंटीमीटर में है। ठीक है, तो यहाँ से हमने आर का मान निकाल लिया। अब हम गोले का आयतन आसानी से बता सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम लिख लेते हैं, हमसे जो पूछा गया है गोले का आयतन।
तो गोले के आयतन का क्या सूत्र होता है? ये होता है हमारा चार बटे तीन पाई आर क्यूब. तो इसमें हम सबका मान रखेंगे अब। तो सबसे पहले चार बटे तीन पाई का मान होता है बाईस बटे सात गुना आर की क्यूब है, यानी कि आर का मान कितना निकाला है हमने, सात, तो इसीलिए इसकी जगह पे सात लिखेंगे और इसका क्योंकि क्यूब है तो इसीलिए सात तीन बार लिखा जाएगा। अब देखिए ये एक सात से ये एक सात कट जाएगा, इसके बाद हमारा ऊपर बच रहा है चार गुणा बाईस गुणा सात गुणा सात। तो जब आप इन चारों का गुणा करेंगे तो आपका आंसर आएगा चार हजार तीन सौ बारह बटे में क्या है, तीन है। अब देखिए यहाँ पर हमारा जो है हमें इसमें तीन से चार हज़ार तीन सौ बारह को भाग करना पड़ेगा। तो जब आप भाग करेंगे तो आपका आंसर आएगा ये एक हज़ार चार सौ सैंतीस सही एक बटे तीन और ये सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, तो ये हमारा जो है ये आयतन है गोले का। ठीक है, अगर आपको समझ में नहीं आया कि ये हमारा कैसे आया है तो देखिए मैं आपको समझाता हूँ। हमने क्या किया है कि तीन से इसको भाग किया चार हज़ार तीन सौ बारह को, तो देखिए तीन एकम तीन, ये एक बचा, ये तीन उतारा, तीन चौके बारह हो गया, एक बचा, ये एक उतारा, तीन तिया नौ हो गया, ये दो बचा, ये दो उतारा, तीन सत्ते इक्कीस, एक बचेगा। तो देखिए इसमें हमारा एक शेषफल बच रहा है। तो सबसे पहले हम इसको लिखते हैं, ये रहा, ये जो शेषफल है इसको ऊपर लिखते हैं और जिससे हमने भाग किया है उसको नीचे लिखते हैं। तो इस तरह से हमारा ये आंसर आया है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा इस गोले का आयतन, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन जो है उसका चॉइस वाला क्वेश्चन भी ये सॉल्व हो गया। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है। अब चलिए हम क्वेश्चन नंबर दो को सॉल्व करते हैं। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर दो हमारा ये रहा, यहाँ पर हम इसका सोल्यूशन करेंगे अब। तो इसमें हमसे क्या कहा गया है कि x बराबर माइनस तीन पर बहुपद दो एक्स प्लस पाँच का मान ज्ञात कीजिए। तो ये भी हमारा दो नंबर का क्वेश्चन है। यानी कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी हमारे सेक्शन ए के क्वेश्चंस आ रहे हैं वे सारे दो दो नंबर के ही हैं। ठीक है, तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम। हमें इसमें क्या करना है कि x का मान हमें माइनस तीन दिया हुआ है, तो हमें इस माइनस तीन पर बहुपद दो एक्स प्लस पाँच का मान ज्ञात करना है। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, कैसे करेंगे, हमें x का मान माइनस तीन दिया हुआ है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले जो हमें ये बहुपद दिया हुआ है इसको हम px मान लेंगे, यानी px के बराबर में लिखेंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस पाँच। अब हमें x का मान क्योंकि माइनस तीन दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे कि इस बहुपद में x की जगह पर माइनस तीन रख के और सॉल्व करेंगे। तो ये p x की जगह पर हम माइनस तीन रख रहे हैं, बराबर में ये दो x यहाँ पर है यानी कि माइनस तीन प्लस पाँच। तो इसको सॉल्व करेंगे, दो का माइनस तीन से गुणा माइनस छः प्लस में पाँच, तो माइनस छः और प्लस पाँच सॉल्व करने पर क्या आएगा, एक आएगा। तो हमारा माइनस एक जो है यही आंसर है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर दो का सॉल्यूशन है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर तीन को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तीन हमारा ये है, ये भी देखिए दो नंबर का ही है। तो देखिए इसमें हमें क्या कहा गया है कि एक जोकर की टोपी एक लंबवृत्तीय शंकु के आकार की है, जिसके आधार की त्रिज्या सात सेंटीमीटर और ऊंचाई चौबीस सेंटीमीटर है। इसी प्रकार की दस टोपियां बनाने के लिए आवश्यक शीट का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए कैसे करेंगे, ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है। हमसे कहा गया है कि एक जोकर की टोपी है, तो जोकर की जो टोपी होती है वो किस आकार की होती है। देखिए यहाँ पर मैं आपको बना कर दिखाता हूँ। जोकर की टोपी कुछ इस आकार की होती है, एक शंकु के आकार की। ठीक है, तो इसमें हमसे कहा गया है कि इसके आधार की जो त्रिज्या है वो सात सेंटीमीटर है, यानी कि इसके आधार ये हो जाएगी, तो इसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर हमें दी हुई है और इसकी ऊंचाई चौबीस सेंटीमीटर है, तो ऊंचाई इसकी ये होती है जो कि हमें कितना दिया है, चौबीस सेंटीमीटर। तो हमसे कहा गया है कि इसी प्रकार की दस टोपियां बनाने के लिए आवश्यक शीट का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी मान लीजिए ये जो टोपी है ये गत्ते से बनाया गया है, तो ऐसे ही दस टोपियां बनाने के लिए कितना गत्ता लगेगा ये हमें बताना है। तो देखिए कैसे बताएंगे, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। यहाँ से हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का सोल्यूशन। तो इसके लिए क्या करेंगे हम कि सबसे पहले जो हमें दिया है वो लिख लेते हैं। हमें इस टोपी की जो ऊंचाई है वो चौबीस सेंटीमीटर दिया है, यानी कि हाइट हो जाएगा चौबीस सेंटीमीटर। इसके अलावा हमें इसकी जो त्रिज्या है वो सात सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो त्रिज्या यानी कि रेडियस ये हो जाएगा सात सेंटीमीटर। तो अब बात आती है कि हम ऐसे ही दस टोपियां बनाने के लिए कितना गत्ता लगेगा ये कैसे बताएंगे। इसके लिए क्या करेंगे हम कि सबसे पहले इस एक टोपी को बनाने में कितना गत्ता लगेगा वो पता करेंगे और जितना आएगा उसका हम दस में गुणा कर देंगे। तो देखिए एक टोपी बनाने में कितना गत्ता लगेगा ये हम कैसे बताएंगे, इसके लिए इसका हम वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे, क्योंकि जो टोपी बनाने में गत्ता लगेगा वो सिर्फ चारों तरफ ही लगेगा, इसके नीचे तो लगेगा नहीं क्योंकि नीचे वाला भाग खाली होता है। तो इसीलिए इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है हमारा शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र पाई आर एल होता है। तो हमें पाई का मान तो पता है, आर का मान भी पता है, ये रहा, लेकिन एल का मान नहीं पता, तो सबसे पहले एल का मान निकालना पड़ेगा।
तो एल क्या होता है? एल होता है शंकु की तिर्यक ऊंचाई, ये वाली। तो एल निकालने का सूत्र होता है हमारा under root H square plus R square. तो यहाँ से देखिए अंडर रूट एच, एच का मान हमें पता है 24, तो 24 का स्क्वायर प्लस आर का मान पता है 7, 7 का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा हमारा 24 का स्क्वायर कितना होता है 576 प्लस 7 का स्क्वायर 49, दोनों को जोड़ेंगे तो 576 और 49, तो ये हो जाएगा 625। अब देखिए 625 का वर्गमूल क्या होता है, यानी कि यहाँ पर हम अगर 625 का वर्गमूल ज्ञात करेंगे यानी वर्गमूल से बाहर निकालेंगे तो ये आ जाएगा 25। तो 625 का वर्गमूल 25 होता है, तो 25 सेंटीमीटर ये आ गया हमारा इस शंकु की तिर्यक ऊंचाई। तो यहाँ से हमें एल का मान पता चल गया। अब हम बताएंगे सबसे पहले एक टोपी का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो यहाँ पर लिखेंगे एक टोपी का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो इसका क्या सूत्र होता है, ये होता है पाई आर एल। अब पाई का मान हो जाएगा बाईस बट्टे सात, आर का मान है सात और एल का मान पच्चीस। तो देखिए यहाँ से सात से सात कट जाएगा, क्या बचा है बाईस गुणा पच्चीस। तो बाईस और पच्चीस का गुणा करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा 550 मीटर, सॉरी 550 सेंटीमीटर स्क्वायर। सेंटीमीटर में क्यों आया है, क्योंकि ये भी हमें सेंटीमीटर में दिया है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एक टोपी को बनाने में जितना गत्ता लगेगा वो। अब हमसे पूछा है 10 टोपी को बनाने में कितना गत्ता लगेगा, यानी कि 10 टोपी को बनाने में आवश्यक शीट का क्षेत्रफल। तो अब हम वो बताएंगे, यानी कि 10 टोपी के लिए आवश्यक शीट। तो इसके लिए क्या करेंगे हम कि जो हमारा एक टोपी के लिए आवश्यक शीट आया है यानी 550, इसमें 10 का गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा जीरो जीरो यानी कि 5500 सेंटीमीटर स्क्वायर। यही आंसर है, यानी कि 10 टोपियों को बनाने के लिए इतने शीट की जरूरत पड़ेगी, 5500 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 3 का सॉल्यूशन। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 4 को सॉल्व करते हैं। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 4 क्या है हमारा कि सिद्ध कीजिए कि किसी समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है। तो ये भी हमारा 2 नंबर का क्वेश्चन है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। हमसे कहा गया है कि किसी समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है, ये हमें सिद्ध करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक समांतर चतुर्भुज बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारा समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। तो हमसे कहा गया है कि इसका विकर्ण, तो यहाँ पर एक विकर्ण खींच लेते हैं इस तरह से। तो ये जो विकर्ण है इस समांतर चतुर्भुज को दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है, ये हमसे कहा गया है सिद्ध करने के लिए। इसका नाम दे देते हैं ए, बी, सी और डी।
तो देखिए इसको कैसे सिद्ध करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो हमें दिया गया होता है उसको लिखते हैं हम। तो हमें इसमें क्या दिया है, हमें दिया गया है कि जो ये ए बी सी डी है ये एक समांतर चतुर्भुज है, तो इसी को लिखेंगे ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। इसके अलावा और हमें क्या कहा गया है कि इसमें जो ये बी डी है ये हमारा क्या हो जाएगा, विकर्ण। तो लिखेंगे बी डी इसका विकर्ण है, ठीक है। तो ये हो गया जो हमें दिया गया था वो हमने लिख लिया। अब हमें सिद्ध क्या करना है वो हम यहाँ पर लिखेंगे। तो यहाँ लिखेंगे सिद्ध करना है। तो हमें इसमें क्या सिद्ध करना है कि जो ये वाला त्रिभुज है और ये वाला त्रिभुज है, हमें दोनों को सर्वांगसम सिद्ध करना है, यानी कि त्रिभुज ए बी डी और त्रिभुज सी डी बी, तो दोनों को सर्वांगसम सिद्ध करना है। लिखेंगे त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज सी डी बी के। तो अब देखिए यहाँ से हम सिद्ध करते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे हम कि सबसे पहले हम दोनों त्रिभुजों को लेंगे, यानी त्रिभुज ए बी डी तथा त्रिभुज सी डी बी में। तो देखिए इसमें हमारा क्या होगा, ये जो क्वेश्चन है हमारा ये आपका एट्थ चैप्टर से है, ठीक है। तो देखिए इसमें हम क्या करेंगे अब कि जो दोनों त्रिभुज हैं दोनों में हम तीन चीज़ों को कॉमन दिखाएंगे। तो देखिए दोनों ही त्रिभुजों में एक तो हमारा ये हो जाएगा कि जो ये ए बी है इस वाले त्रिभुज में ये और इस वाले त्रिभुज में जो ये सी डी है दोनों बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि हमारा ये ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है और समांतर चतुर्भुज की जो सम्मुख भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं। तो इसीलिए लिखेंगे कि ए बी बराबर होगा सी डी के। रीज़न क्या लिखेंगे कि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं। तो ये हमने लिख दिया। अब इसके अलावा दूसरी चीज़ देखिए कि जो इस वाले त्रिभुज में ये डी ए है ये बराबर होगा इस वाले त्रिभुज में इस बी सी के, ठीक है, क्योंकि ये भी हमारा ये और ये दोनों सम्मुख भुजाएं हैं इस समांतर चतुर्भुज की, इसीलिए दोनों बराबर होंगी। तो लिखेंगे कि डी ए बराबर होगा बी सी के। इसका भी रीज़न यही है, यहाँ पर लिख देंगे हम समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं। अब इसके अलावा तीसरी चीज़ देखिए, दोनों ही त्रिभुज में ये जो आप देख रहे हैं विकर्ण बी डी ये आ रहा है, यानी कि बी डी क्या है, उभयनिष्ठ है। तो इसीलिए लिख देंगे कि बी डी बराबर बी डी। इसका रीज़न लिखेंगे हम, ये हमारा उभयनिष्ठ है। अब देखिए हमने दोनों ही त्रिभुजों में तीन चीज़ें दिखा दी और तीनों ही चीज़ें क्या हैं, ये तीनों हैं साइड साइड साइड, यानी कि इसमें हमारा एस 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 सर्वांग समता नियम लगेगा। ठीक है, अगर आपको इस क्वेश्चन में कहीं पे भी डाउट आ रहा है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको समझा दूंगा। तो एस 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 सर्वांग समता नियम द्वारा क्या होगा इसमें हमारा कि जो दोनों त्रिभुज हैं यानी त्रिभुज ए बी डी ये सर्वांगसम सिद्ध हो जाता है त्रिभुज सी डी बी के। ठीक है, तो इस तरह से हमने सर्वांगसम सिद्ध कर दिया और यही हमसे कहा गया था सिद्ध करने के लिए। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर चार का सॉल्यूशन। तो I hope आपको इस video me maine जितने भी एक से लेकर चार क्वेश्चन तक कराए हैं वो काफ़ी अच्छे से समझ में आ गए हैं। इसके अलावा बाकी के जो क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट video में करेंगे, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई है और आप लंबी वीडियो देखते नहीं हैं। ठीक है, तो इसीलिए बाकी के जो क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट video में करेंगे। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन पेपर में यानी कि इस सैम्पल पेपर में टोटल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चौदह क्वेश्चंस हैं। ठीक है, जिसमें से हमने चार क्वेश्चंस को आज सॉल्व किया है, बाकी के जो क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट video में करेंगे। और हाँ, ये जो चार क्वेश्चंस हो गए हैं उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चंस की वीडियो है, अगर आप इस वीडियो को बाद में देख रहे हैं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा बाकी के क्वेश्चंस की जो वीडियो है उसकी। ठीक है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके आसानी से देख सकते हैं इस क्वेश्चन के बाद वाले वीडियोस को। ठीक है, तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलता है फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए नेक्स्ट video में। धन्यवाद।